में को मज़ा आ रहे हैं, honestly speaking, I am very happy guys, I am very impressed with Scram411, 80 के स्पीट पे मुझे है, Vibration Tank के यहाँ पे पील हो रहा है मस्कार दोस्तों, मैं हो आपका Motor of Heart, आज करेंगे हम Scram411 का Detailed Review दोस्तों, हमालन को मैं as a owner बहुत अच्छे समय के लिए चला चुका हूँ, और आज मैं मेरा हमालन का अनुभव Scram411 के साथ compare करूँगा और आज मैं आपको आपके सवालों का जवाब दूगा और मैं आपको बताऊँगा कि Scram411 और हमालन में कौन सी गाड़ी आपके लिए पैस्ट रहेगी तो लेस्ट गेट स्टार्ड तो लेप साइड में Scram411, राइट साइड में मेरी हमालन आपको साइस डिफरेंस दिखेगा जो विल है हमालन का यह 21 इंच का है और स्क्रैम का है 19 इंच का टायर का सेक्ष्ण भी थोड़ा डिफरेंस है इसमें थोड़ा पतला है क्योंकि यह 21 इंच होने के जारां दिए टायर सेक्ष्ण छोटा दिखता है यह अपना 19 इंच का टायर है वेर्याज यह टायर सेक्ष्ण है 100 का क्योंकि यह 19 इंच का वील है तो स्क्रैम में आपको ज्यादा बड़ा सेक्ष्ण मिलता है लेकिन जो वील का साइज है यह छोटा हो गया है आँ स्क्रैम पूरे Ist और विएर वाला प्रंट में चैंजे से ती रात है तियानिक अपर सस्पेशन हमाला में मिलता है 40-1-inch के और इसमें 41-inch मिलते है लेकिन जो ट्रावल है ही मदमे 120 mm का और इसमें ड्रावलन है 90 mm का 60 mm का तो difference कम अभाते एफान ibtरवल में। होपर है भूप आते हैं के होपर अपर The तो, instrument cluster हुआ है more than up, लेकिन information कम निलती है इसमें, चलाते हैं मुझे rpm ने दिखा, वह बात करूँगा कि इसमें rpm दिखता है, नहीं कम करूँगा, लेकिन इसमें rpm नहीं दिख रहा है, speed अब अब ही है, analog है, बाकी information वैसे भी digitally है, और अपने Himalayan में भी यह information digitally दिखती है, इसमें आपको RPM दिखता है, और अब नए हमाले में आपको जो navigation है वो नहीं दिखता है, मिनस यह वाला navigation की बात करो हुआ, पुरान हमाले में दिखता है, रिपर नाविगेशन हमालें में स्टॉक में आता है मतलब पहले इंद मोडल में आता है इसके लिए आपको एकसेसरी खरीदना पड़ता है आपको स्क्राइम फोरोल में यह एक चेन देगेगा आई बटन वाला जो हमालें में नहीं है उसका काम यह है कि यह जो ट्रीप वहते इस बटन से बढ़ता है मोड वाला बटन से टैंक साइस की बात करूं तो टैंक साइस सिमिलर है लेकिन डिजाइनल चेंजेस है यह अपना पेट्रोल का केरियर इससे मिसिंग है और यहां पे डिजाइनल चेंज हुआ है उसके बाद यह जो पैनल है यह भी सिमिलर है लेकिन इसमें डिजाइनल चेंज इस है तो ये एक थोड़ा बहुत चेंज है कि साइलेंसर का पॉजिशन है वो डिजाइन ये भी सिमिलर ये इच्छे वाली रेल है इसमें थोड़े डिजाइनी चेंजिस है है सेमी लेकिन ये एंड वाला पोर्शन है जा कि आप लोड लग सकते हो सेवन कीजी का यहां से मिसिंग है यहां पर नहीं मिलता है टेल लाइट कंप्रीटली सिमिलर और यह भी लाइट जो है अपनी इंडिकेटर वो भी सिमिलर स्प कंपरडेबल मैंने थोड़ा अफितर मार्केट इसके उपर लगाया है इसका भी कंपरडेबल इसका थोड़ा मुझे बेटर लगा चलाती समय दोनों भी गाड़े के डिस्की साइज सिमिलर है ब्रेकिंग भी सिमिलर है मतलब जो यूज किया है क्यालिपर वगेरा रियर और ब्रेंट में दोनों में भी सिमिलर ही है बाइब्रेकर बेक्स यूज किया है अब आते एंजिन के उपर गाड़ी के इंजिन दोनों ही सहम है 411 CC इंजिन है गाड़ी में जो प्रोड्यूस करता है 24 dhp at 6500 rpm और 32 Nm at 4000-4500 rpm लेकिन मैं आपको चलाते से में बता हूं का कि क्या चैन्जेस मुझे फिल हूए गाड़ी में एजब पावर थोड़ा डिफरेंस है ट्यूनिंग अलग है गाड़ी का आवर का लेकिन परफार्मस है में लेकिन ट्यूनिंग अलग है और यह इपरेंस पावरेटन है माला आपको मेंस्तेंड मिलता है वेराज स्क्रैंफ कमोड़े गैपस है वह अभी भी प्रॉइडेंट है या आप अभी देखां अभी तक उसमें कुछ चेंज नहीं हुआ इंप्रूमेंट नहीं हुए है आप यूड़े पूरा देखिए डिफरेंस है फिल होता है चालाते समय तो आप एंड में देखिए मेरा वर्डिक हेमाल होगा की गाड़ी थोड़ी हलकी लेगेगी हिमालेन से वेट तो नेरली से में सिप चार पाच किलो का अंतर है लेकिन यह जो आगे का वील है वो नाइंटीन इंच का होने के कारण थोड़ा मूवमेंट के लिए देखो काफी आसानी हो रही है है हैंडल बार भी अलग है पावर का ट्यून भी अलग है कि जल्दी समझ में आ रहा है मुझे फील हो रहा है ओ लो एंड पंच मीटरेंच पंच थोड़ी बहतरीन स्क्रैम फोर रिलेनन में और राइडिंग पोजिशन है स्टाइल है जो यह भी अलग फिल हो रही है थोड़ा अपराइट जादा और पेरो का जो पोजिशन है वो भी हिमालेन से थोड़ा डिफरेंट है एंगल है जो डिफरेंट लग रहा है मुझे और आम्स भी काफी हद तक रिलाक्स लग रहा है यह जो ऑच्छ असरोच कहा है एंगल ब्यू लुब प्राइसपिशन थोड़े से न स्देफ प्राइज तिफ ओ हमालियान कि हिमालेंद में ज्याइदा कुशिनी सस्पेंशन फिल होता है इसमें थोड़ा स्टीफनेस है लेकिन काफी अच्छा है आपको कॉंफिदेंस भी दिदा है देखो और सप्राइसिंगली मुझे थोड़ा इसका क्लच एक्षन बी लाइत लगा हैं और गेर बॉक्स भी स्मूधर पीद 햇ब अए conteúdo लेकिन है तो सैम लेकिन मुझे फिल हो रहा है कि इसका क्लच एक्शन लाइट किया है कमपनी ने और गेर बॉक्स में थोड़ा इंप्रूमेंट है है वाइबरेशन से है अभी मैं हूँ 80 के स्पीड के उपर और इसमें आरपीम नहीं दिख रहा है मुझे इंस्टूमें प्लस्टर में I don't know इसमें है या नहीं है लेकिन आरपीम नहीं दिख रहा है तो आरपीम में नहीं बता सकता लेकिन 80 के स्पीड पे मुझे वाइबरेशन टैंक के यहाँ पे फील हो रहा है इसकी साथ हैंडल बार में नहीं फील हो रहा है सीट में भी नहीं फील हो रहा है तो टैंक में है वाइबरेशन फुटपेग पे भी है फ़ड़ा और किश लेते गाड़ी को अंड्रेट के पाथ हैंडल बार में भी वाइब्रेशन फिल होना शूरू हो जाता है और टैंक में भी वाइब्रेशन ज्यादा बढ़ जाते है और ये सेम कैरेटर हिमालेन जैसा हिमालेन भी वाइब्रेशन ऐसे ही तरीके से दिखते है आप हंड्रेट क्रॉस को रखें तो ज्यादा वाइब्रेशन फिल होगा तो वाइब्रेशन है अभी भी है तो बी ऑनेस्ट लेकिन आइड़ नो मुझे ये गाड़ी टेसराइड के इसलिए इसमें ज्यादा लग रहे कंपेर तो हिमालेन मेरे हिमालेन में जो में चलाता हूँ उसमें मुझे वाइब्रेशन इससे कम लगते इंजिन का नॉईज जो आवाज है इंजिन का आवाज है नॉईज लेकिन जो रोईल का चो चारेक्टर है जो इंजिन का आवाज है वो भी सिमिलर टू हिमालेन, एक्जॉस का साउंड सिमिलर टू हिमालेन सी, इस वेरी इजी तो मनुर इस मोटर साइकल कैसे में इजी टरन लिया हिमालेन होती तो थफ़ड़ा सोचना पड़ता है कि एंगल को एज़स अपने अपको करना पड़ता है रास्ते की हिसाब से लेकिन स्क्राम 4.11 में इस क्वाइट इजी टू इनो मनुर अन रोड मुझो थोड़ा ज्यादा पहंच लग रहा है लो एंड में मुझे जाड़ी को किसे क्रूज कर सकते हैं अने स्पिकिंग मुझे क्रूज में हिमालेन ज्यादा बेटर लगती है इंजिन सेमें लेकिन ट्यू ना लग है लेकिन 80 के स्पिड के ओपर हिमालेन इजिली सेडल हो चाता है यह थोड़ा सा थ्रॉटल में मुझे डिफरेंस लग रहा है इसका थोड़ा सा चॉपी है थोड़ा सेडल नहीं होता इजिली सौ के ओपर दिखते है ट्राफिक आ गया लेकिन थोड़ा फिल हो रहा है कि यह अजिन का जो सर्य थ्रॉटल है यह यह कंपेर तो हिमालन थोड़ा सा अलब इसली सेटल नहीं होता है यह सा ट्यून किया है कि आप इसको नहीं क्विक्ली देगा चला सको इन सीटी सिनारियो इस लाइक दिस ब्रेकिंग टेस्ट कर लेता है थोड़े ब्रेक्स इंप्रूव हो है मैं भी ब्रेक्स नहीं इंप्रूव हो लेकिन इसा लग रहा है कि जो वील है उसके वज़े से अच्छा पढ़ रहा है बेकिंग ब्रेक्स तो सेम ही है सब सेम है लेकिन फिल्द अच्छा है मिल रहा है इसमें इसमें कंपेर टो हिमालेंड और ऐगा हमालन में थोड़ा सा लगता है कि आ वूड़ नहीं होता है मतलब फील नहीं होता है यहां पर आपको इस में थोड़ा अच्छा फील हो रहा है मुझे अबरेकिन स्टॉपिंग डिस्टन्स नियरली सेम है सिफ फिल इंप्रूव हुआ है ब्रेकिंग का लगता है कि आपने ब्रेक लगाया है लेसी ओन स्पीड भेकर्स यह आई वोज राइट स्टिफनेस है थोड़ी ज्यादा स्क्रैम 411 में स्टॉपिंग के देखते है यह इट्स पॉसिबल अब इसको खड़े हो की चाला सकते हो I don't think so, इट्स में कोई इसा इश्यू है then that's a plus point easily, easily चला सकते है मेरा हीट है 170 cm और मुझे कुछ भी परिजानी नहीं हो रहे है इसको सैडल करने में आसान इसमें इसको चला सकता हूँ खड़े होतके स्पिर्वेकर पर वाव वेरी नाइस वेरी वेरी नाइस देगा मैं बोला था आपको इसमें ना आप विक्ली बोर्टेक्स कर सकते हो इसका गेर बॉक्स थोड़ा बेटर है और या इट फिल्स वेरी निम्बल इसको मैं एक नॉर्मल मोटर साइकल की तरह की चला सकते हो लाइक डिस वेरी फन टो राइड मोटर साइकल गाईज अब यहां से थोड़ आफ रोड़िंग करते है टेस्ट हो जाएगा वेरी इजी वेरी कमफर्टेबल स्टीफ मुझे लागा था कि स्टीफ है लेकिन जब यह गाड़ी और अफ रोड पे चलती है यह भी काफी कैपेबल लगरे मुझे अब स्टीफ यह पियोल है यह लेकी दोड़ी आफ भू जब टोड़। हमालयन वर भी इत इक्यूली कैपीबल गाईज इ JUST धि इक्यूली कैपीबल थे हमालयन और में अब का पको के साइक रहूए। मैं त त उसके साथ अफ रोड धीच डेफिनेटली, नो प्रोब्लम अट आल, I am enjoying this, right now, लिखते इसका अब तर्निंग एंगल के साथ, ओके, तर्निंग एंगल उतना ही है, लेकिन, आसानी होती है आपको, गाड़ी को घुमाने में, तो आते हैं आप कंक्लूजन की तरप, और मैं आपकी कोशिश करता हूँ, आपका कंफ्यूजन दूर करने की, तो स्क्राइंग फोरेल में आपको क्या बेटर मिलता है, पेली चीज़, आपको बेटर लो एंड और मिड रेंज पंच फील होता है, दूसरी चीज़, आपको कलच लाइट मिलता है, गेर बॉक्स थोड़ा सा स्मूध मिलता है, क्योंकि यह नया मोटर साइकल है, तिसरी बाद आपको यह मोटर साइकल हलकी फील होती है, चलाने में मज़ा आता है, फंटू राइड होती है, चौती चीज़, आपको ब्रेकिंग अच्छा फील होता है, क्योंकि वील छोटा है आगे का, तो जब ब्रेक लगाते हैं, तो ब्रेकिंग अच्छा फील होता है, उसके बाद आपको पाच्वी चीज़ मिलती है, जो इंपॉर्टन्ट है, वो है कि ये मोटर साइकल सब कर सकती है, लाइक, इट कैन डू आल, लाइक आप इसको सिटी में चलाओ, मजाएगा, आप इसको टूर करो, मजाएगा, आप इसके साथ आफ रोडिंग करो, मजाएगा, यह सब यह motorcycle कर देती है तो आप आप कहोगे कि हिमालेन क्यों ले जाते है स्क्राइम 411 ले लेते है 15,000 बच जाएगा एक्सेसिरिस लेंगे इसके साथ चलो हो गया वीडियो खतम रुको सबर करो देखो जब रॉयल इंफिन ने हिमालेन को बनाने का सोचा तो उनका purpose था कि ऐसी motorcycle बनाए जो हिमालेज में जा सके हिमालेज को पार कर सके और आज भी हिमालेन वो काम बकू भी करती है यह एक purpose full motorcycle है जिसको company ने off-roading और adventure touring के लिए बनाए है और आज भी उसका काम है वो scrim for relevance से उस जिसके लिए इसको बनाए है उसका काम वो अभी भी battery करती है scrim for relevance से क्यूंकि आप जब हिमालेन को चलाओगे scrim for ने के बाद road पे चलाओगे तो आपको इतना अंतर नहीं लगेगा लेकिन इसका जो purpose है वो आपको आपको मदद जरूर करेगा और आज भी उसका जो touring aspect है आपने वीडियो दिखा हो का पूरा तो आपको पता चला हुआ कि मैंने बता आपको कि हिमालेन में better touring मुझे फिल होगा क्यूंकि इसमें वाइब्रेशन मुझे कम फिल हुग है चलाती समय और हिमालेन थोड़ा ज़्यादा मुझे स्टेबल लग रहा था तो क्यूंकि मैं हिमालेन चला तो मुझे पता है स्क्राम फोलें मुझे अच्छा नहीं लगा इतना 800 के उपर फिल हो रहा था थोड़ा unstability in a engine rpm हिमालेन में मुझे बेटर तून लगा जो पहले वाला तून है स्क्राम फोलें में तून चेंज हुआ है तो मेरे को पहला वाला तून ही बेटर लगा है तो as a tourer I'm saying as a tourer I'm not saying as a urban motorcycle urban motorcycle स्क्राम फोलें बेटर पर हिमालेन as a tourer and as a off-roader still a better choice for a serious off-roader or a serious tourer so आप यदि नए rider हो और आपको पता नहीं है कि आगे क्या करना है आपको off-roading करना है या नहीं करना है आपको touring करना है नहीं करना है आपको सिफ नया motorcycle चाहिए जो roll and field का हो और एक अच्छा sport इफन motorcycle हो तो आप जाओ और scram for realm बिंदास ले लो और यदि आप thoughtful हो आपको पता है कि आपको क्या करना है आपको off-roading करना है serious और आपको touring करना है आपको जाना है लदाक में या long tours not only long tours तो आपको आज भी हिमालयन ही better पड़ेगा क्योंकि उसका जो riding position है वो long tours में definitely better आपको feel करवाएगा तो यही ता मेरा कोशिश था confusion दूर करने की आपका दूर करने की और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना और यदि आपको helpful लगा तो इसको जरूर शेयर करना और ऐसे वीडियो आपको पसंद रहे देखने के लिए reviews related motorcycle के तो जरू चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और और आपको ये आपको वीडियो पसंद आया और थैंक्स फो वाचिंग एंड केप लविंग गाइस